हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पे स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-02 आधुनिक विश्व मॉडर्न वर्ल्ड का यूनिट फोर्थ पढ़ने जा रहे हैं, जिसको हम एक शॉर्ट वीडियो की मदद से समझेंगे कि उसके अंदर में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं, किस तरह के क्वेश्चंस बनते हैं और उन क्वेश्चंस का आंसर हम कैसे लिख सकते हैं। एक शॉर्ट वीडियो की मदद से आसान लैंग्वेज में हम सम, मैं समझाने की कोशिश आपको करूँगा। दोस्तों, आप सभी से एक रिक्वेस्ट भी रहेगा वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कि सभी जो वीडियोस हैं पीछे की वो भी जरूर देखें, क्योंकि ऑलमोस्ट सारी वीडियो एक दूसरे से इंटरलिंक हैं। चलिए हम यूनिट फोर्थ को स्टार्ट करते हैं। इस यूनिट फोर्थ के अंदर में हम बात करेंगे पूंजीवाद और औद्योगिकरण के बारे में, जिसके अंदर में टोटल हमें चार चैप्टर को कवर करना है। ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, चारों चैप्टर आते हैं, इंपॉर्टेंट है, चार टॉपिक हैं इसके अंदर में। और दोस्तों यहाँ पे जो इंटरलिंक है किस प्रकार से वो देखते हैं। सबसे पहले हमारा पहला चैप्टर इसके अंदर में आता है वाणिज्यिक पूंजीवाद। वाणिज्यिक पूंजीवाद का जो शुरुआत देखने के लिए मिलता है ऑलमोस्ट अठारहवीं शताब्दी के अंदर में यूरोप, अमेरिका, ब्रिटेन, ये जो इस तरह की कंट्रियां थी इनके अंदर में वाणिज्यिक पूंजीवाद का शुरुआत देखने के लिए मिलता है। वाणिज्यिक पूंजीवाद का शुरुआत किस प्रकार से हुआ, इसके अगर हम क्रमबद्ध तरीके को देखो देखें तो सबसे पहले देखो राज्य का निर्माण हमने किया। पीछे मैंने यूनिट में बताया, तो दूसरे यूनिट में राज्य का निर्माण हुआ। तो राज्य को चलाने के लिए एक व्यवस्था की भी तो जरूरत थी। तो व्यवस्था के लिए हमने क्या किया, नौकरशाही व्यवस्था को लाया। ठीक है, नौकरशाही व्यवस्था को ला दिया। उसने सुचारू रूप से पूरे राज्य का निर्माण किया और सही तरीके से कोई भी रूल रेगुलेशन को इंप्लीमेंट कराया नौकरशाही व्यवस्था के थ्रू। फिर नौकरशाही व्यवस्था के थ्रू जैसे ही नौकरशाही व्यवस्था को हमने लाया तो राज्य के अंदर में क्या हुआ, लोकतांत्रिक व्यवस्था अपनाई गई। ठीक है, लोकतांत्रिक व्यवस्था मतलब क्या, हर लोगों को अपना अपना अधिकार दिया गया। अब लोगों को क्या हुआ, राज्य भी बन गया, वहां पे नौकरशाही व्यवस्था किसी रूल को इंप्लीमेंट कराने के लिए वो भी ला दी गई और लोगों के पास लोकतांत्रिक अधिकार भी दे दिया गया, राजनीतिक अधिकार भी दे दिया गया। उससे तो पेट भरना नहीं है, तो हमने क्या किया कि जन कल्याण करने का फैसला किया कि भाई लोगों की हम भलाई करेंगे, जन कल्याण करेंगे। तो जन कल्याण कैसे करोगे, आशीर्वाद से तो नहीं कर सकते ना कि भैया जाओ सदा सुखी रहो, ऐसा हमने बोल दिया तो उससे तो जन कल्याण नहीं होगा। जन कल्याण करने के लिए क्या होगा, हमें विकास करना पड़ेगा, तरक्की करना पड़ेगा, जिसकी शुरुआत अठारहवीं शताब्दी के अंदर में यूरोप, अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस जो ऐसे देश थे उनके अंदर में देखने के लिए मिलता है, जिनका तकनीकी तौर पर विकसित होने के साथ साथ वो वाणिज्यिक पूंजीवाद को बढ़ावा देने लगे। ठीक है, वाणिज्यिक पूंजीवाद में निजी संपत्तियों को बढ़ावा देने लगे। ठीक है, अधिकार दिया जाने लगा लोगों को, सामने आकर आप आगे बढ़ सको उसका समर्थन दिया जाने लगा सरकार के थ्रू। तो ये वाणिज्यिक पूंजीवाद कहलाता है। क्वेश्चन इसके अंदर बन जाता है कि वाणिज्यिक पूंजीवाद क्या है, इसको समझाइए। वाणिज्यिक पूंजीवाद का असर किस प्रकार का है उसको समझाइए। इस तरह से क्वेश्चन बनकर आता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इजीली लिख सकते हो। ठीक है, समझ में आता है। यहाँ पे जो दूसरा जो चैप्टर है, बारहवां चैप्टर, पूंजीवादी औद्योगिकरण की हम बात करते हैं। अब देखो, आपके पास पैसा भी आ गया, गवर्नमेंट ने सपोर्ट भी कर दिया, राइट भी दे दिया कि भैया जाओ आप ना अब अपना शुरू कर लो, देखो पूंजीवाद है उसको बढ़ावा दो, ठीक है, इस तरह से कैपिटलिज्म है, ये चीज़ें कर सकते हो, अपना निजी संपत्ति का अधिकार है आपके पास, इस तरह से अब गवर्नमेंट ने बोल दिया। तो अब आप उस पैसे का यूज़ क्या करोगे, नई नई तकनीक बनाओगे, नई नई तरीके से यूज़ करोगे, टेक्नोलॉजी लाओगे, ठीक है, उद्योग लगाओगे, फैक्ट्री बनाओगे, ठीक है, कारखाना शुरू करोगे। तो ये जो पूरा प्रक्रिया था जहाँ पे तकनीक का सहारा लिया लिया गया किसके थ्रू, वाणिज्यिकरण के थ्रू, तो ये कहलाया पूंजीवादी उद्योगीकरण, ठीक है, समझ में आता है। जहां पर तकनीक लाने के लिए सहारा लिया गया किसका, वाणिज्यिकरण का, पैसे का सहारा लिया गया। जैसे ही पैसा आया उसने तकनीक लगाया, तकनीक आते ही वो बन गया पूंजीवादी उद्योगीकरण, और उद्योगीकरण से फिर देश का विकास हुआ, तकनीक का विकास हुआ। तो ये सारी चीज़ें पूंजीवादी उद्योगीकरण के अंदर में हमें दिख जाने के लिए मिलती हैं। अठारहवीं शताब्दी के अंदर में वाणिज्यिक पूंजीवाद की शुरुआत होती है और अठारहवीं शताब्दी के अंत होते होते और उन्नीसवीं शताब्दी के प्रारंभ में हमें पूंजीवादी औद्योगिकरण देखने के लिए मिलता है, जिसकी शुरुआत नॉर्मली फ्रांस ब्रिटेन से सबसे प्रमुख तौर पर माने जाते हैं, जहां पर औद्योगिकरण के अंदर में तकनीक का उपयोग हुआ, तकनीक का विकास हुआ, नई नई तकनीकों की खोज हुई, ठीक है, विज्ञान, शिक्षा, प्रसार, इन सभी चीज़ों का खोज बढ़ते हैं, मतलब एक तरह से नई नई तकनीकों का उपयोग होने लगा और हर क्षेत्र में हुआ। ऐसा नहीं कि सिर्फ तकनीक मतलब औद्योगिकरण की हम बात करें, फैक्ट्री की बात करें, ऐसा नहीं, शिक्षा के क्षेत्र में प्रचार प्रसार हुआ, सामाजिक जीवन जो जो लाइफ लिविंग स्टैंडर्ड होता है लोगों का, उसके अंदर में भी सुधार देखने के लिए मिला, ठीक है, ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों के अंदर में विभिन्नताएं बनी, उसके अंदर में भी हमें सुधार देखने के लिए मिलता है। तो अलग अलग क्षेत्रों में पूंजीवादी औद्योगिकरण का असर देखने के लिए मिलता है। इसके अंदर में जो क्वेश्चन बनता है यही बनता है कि पूंजीवादी औद्योगिकरण क्या है, इसको समझाइए। इस तरह से सिंपल सा एक क्वेश्चन आ जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक, समाजवादी औद्योगिकरण। अब देखो 19वीं शताब्दी का शुरुआत हो चुका था, अब पूरा विश्व था वो first world war almost start के स्टार्ट होने का टाइम पीरियड था ये, और विश्व के ज़्यादातर जो बड़ी बड़ी जो कंट्रियां थी या फिर जो बड़े पावरफुल कंट्रियां बनी, तो उन्होंने पूंजीवाद को अपना लिया, जिसके अंदर में बोला गया कि निजी संपत्ति मान्य है, कोई भी व्यक्ति जितना मर्जी संपत्ति बनाए कोई दिक्कत नहीं, गवर्नमेंट को कोई वो नहीं, प्रॉब्लम नहीं है। वहीं पर 1917 के करीब में सोवियत संघ के अंदर में क्या हुआ, रूसी क्रांति की शुरुआत हो जाती है, जहां पर समाजवादी व्यवस्था की मांग की जाती है। रूसी क्रांति को अक्टूबर की क्रांति भी कहते हैं, बोल्शेविक क्रांति भी कहते हैं, किसानों मजदूरों की क्रांति भी कहते हैं और कई सारे नामों से जाना जाता है। मैंने कई सारी वीडियोस रूसी क्रांति के ऊपर मैं पहले ही बना रखी है, अगर आपने नहीं देखा तो देख लेना, जिससे आपको समझ में आए। अब देखो समाजवादी औद्योगिकरण क्या है, जिसके अंदर में प्रमुख जो तत्व है, ठीक है, जो प्रमुख तत्व है वो समाज को माना जाता है। समाज के अंदर में राइट्स देकर, समाज को राइट्स देकर, अधिकार देकर वहां पे औद्योगिकरण का विस्तार किया जाता है, तो समाजवादी औद्योगिकरण कहलाया, जिसका सबसे ज्यादा बड़ा नींव जो देखने के लिए मिलता है 1917 के करीब में, ठीक है, वो सोवियत संघ के अंदर में देखने के लिए मिलता है, जहां पर समाजवादी सरकार की स्थापना की जाती है, ठीक है, वहां पे हमें समाजवादी औद्योगिकरण देखने के लिए मिलता है। अगर इसका क्वेश्चन बनेगा तो समाजवादी औद्योगिकरण क्या है, ये सिंपल सा बन जाता है, या फिर समाजवादी औद्योगिकरण का विस्तार किस प्रकार से हुआ सोवियत संघ के अंदर में, ये बताइए। इस तरह से नॉर्मल क्वेश्चन बनता है, ठीक है, समझ में आता है। चौथा टॉपिक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है अल्प विकास। अब देखो विश्व टोटल 1917, 18, 20 के करीब में मान के चलते हैं, दो भागों में बटा हुआ था, एक तरफ था पूंजीवाद, एक तरफ था समाजवाद। ये रियलिटी नहीं है पर, ठीक है, टोटल विश्व जो था तीन भागों में बटा हुआ था। एक तो था जो पूंजीवाद जिनके पास पैसे थे, एक तो जो समाजवाद जो समाज को मेन इंपॉर्टेंट रोल लेके चल रहा था, जो तीसरा जो था, तीसरा अल्प विकसित देशों का माना गया, जो ऐसे देश जो अभी भी उपनिवेशिक सरकारों के गुलाम थे, उपनिवेशिक साम्राज्यवाद के शिकार थे, जो मेनली अफ्रीका और दक्षिण एशिया के जो देश थे वो आते हैं इसके अंदर में, जहां पर लिविंग स्टैंडर्ड बहुत लो था, ठीक है, मृत्यु दर बहुत ज़्यादा थी, शिक्षा का स्तर बहुत बिखरा हुआ था और भूख मरी, ठीक है, महामारी, बीमारियां, कई तरह के हज़ारों तरह की प्रॉब्लम्स थी और आज भी हैं। तो वो अल्प विकासी विकसित देश के अंदर में आता है। तो अल्प विकसित किस तरह के देश होते हैं? तो जिसके पास भुखमरी है, जिसके पास गरीबी है, जिसके पास निर्धनता है, जिसके पास लिविंग स्टैंडर्ड बहुत लो है, ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो होती है ना, तकनीक नहीं है जिनके पास, ठीक है, शिक्षा नहीं है, ठीक है, मृत्यु दर बहुत ज़्यादा है, तो ये सारे अल्प विकसित देशों की श्रेणी में आते हैं और अल्प विकसित देश यहाँ पे दिख उभर कर आता है, ठीक है, समझ में आता है। तो पहला वाणिज्यिक पूंजीवाद जहाँ पे पैसे को बढ़ावा मिला, पूंजीवाद औद्योगिकरण जहाँ पर फैक्ट्री या तकनीकों का उपयोग होना शुरू हुआ, ठीक है, समाजवादी औद्योगिकरण एक ऐसा रूप जो समाज को भी इंपॉर्टेंट दिया गया, ठीक है, जो हमें रूस सोवियत संघ के अंदर में देखने के लिए मिलता है। और तीस चौथा जो सबसे इंपॉर्टेंट रहा, ठीक है, अल्प विकसित देश, ऐसा भी देश जिसके पास कुछ नहीं था। रीज़न ये रहा कि जो उपनिवेशिक सरकार थी उनके कारण से इनके पास कुछ बचा नहीं, या फिर उन्होंने सब अपनी तरफ लेके चले गए, ये चीज़ें यहाँ पे देखने के लिए मिलती हैं, ठीक है। तो ये चार टॉपिक यूनिट फोर के अंदर में आते हैं। अगर आपको यूनिट फाइव की वीडियो चाहिए तो कमेंट जरूर करना, क्योंकि आपका रिस्पॉन्स ही मुझे बताएगा कि मुझे आगे की वीडियो डालनी है या नहीं डालनी है। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, ठीक है, bye bye, take care, all the best.